सब्सक्राइब कीजिए सबका हेल्प यूट्वीब चैनल को बेल आइकन को दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियोज की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं अमित कुमार आप सभी लोगों का सबका हेल्प यूट्वीब चैनल में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा बिजनस ले करके आये हैं जिसे आप मात्र 65,000 रुपे में अपने घर से ही शुरू कर सकते हैं दोस्तों ये जो बिजनस है वो अगरबत्ती का प्रोडक्शन करने का बिजनस है आप अपने घर पर ही एक छोड़ी सी मसीन ले करके और अपने घर पर ही इस बिजनस को बड़ी ही आसानी से शुरू कर सकते हैं दोस्तों इस मसीर में सबसे बड़ी बात यह होती है कि जो मसीन है वो बिजनी से चलती है दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको सारा कुछ बताऊंगा लाइसेंस के बारे में और इसका जो प्रोड़क्शन कास्ट आएगा वो और इसमें जो कितना मुनाफ़ा होगा य तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहा होगा उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हम कोई भी वीडियो अप्लोड करें तो उसका नोटिफिकेशन एक दम फुली आर्टोमेटिक मसीर है दोस्तों सारा कुछ मैंने वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो को आप देखते रहिए दोस्तों सबसे ज़रूरी बात आपको यह बता दो कि इस बिजनेस में आपको जो लेना है वो आपको टिन नमबर लेना करवाना होगा और इसके बाद में आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं दोस्तों इसमें जो पैकिंग का कास्ट आएगा वो मात्र एक दिब्ब्य का दो रुपए आएगा आगे मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा कि कितना इसमें पुरा खर्चा आएगा और इस 14,000 रुपए प्रट दिल के हिसाब से आप कमा सकते हैं आसानी से दोस्तों इसमें आपको ज्यादा जगह कि आओ सकता नहीं होती है इसमें जो उपर एक होपर लगा हुआ होता है उस होपर में आपको रा मटेरियल डालना होता है रा मटेरियल आप कैसे तयार करेंगे तो र more time तो उसके बाद में आपको वह पर में उसे डालना होता है दोस्तो आप जहां से म specialize करेंगे वहां प Teachers ढूंप को इसकी पूरी जानकाई दे दी जाएगी कि किस प्रकार से आपको प्रभरबत्री का production करते हैं दुसलिए आसे दी ले चलते हैं और वहां पर दिखाते हैं कि जो मसीन है वो आप कहां से पर्चेश करेंगे और किस कितने में आपको मसीन मिलेगा और इसके साथ में जो रा मटेरियर है वो आपको कितने में मिलेगा और कैसे मिलेगा तो सारा कुछ जो है हम अपने स्क्राइब करना तक है साला करना पानी पाउडर कुझे करों में वक्ते कुछ वसक्मिलेग में तो उसमें 600 ग्राम पानी मिक्स करके और उसको अच्छी तरीके से उसे भुरुखरा एकदम बना लिया जाता है रा मटेरियल उसके बाद में जो यह वोपर आप देख रहे हैं इस वोपर में उसे डाला जाता है और डालने के बाद में यहाँ पर इस्टिक लगा दिया जाता है ब पैसर 1000 रोबे की मसीन है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर नीचे में उनका कांटेक्ट डिटेल दिया हुआ है जो सप्लायर है आप उनसे कांटेक्ट नमबर नोट कर सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों यह आ अच्छी मशीन है आप इसे मगवा सकते हैं दोस्तों इसके बाद में आपको ज़रूरत पड़ीगी वो ज़रूरत होगा आपको प्रिमिक्स पाउडर का तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं प्रिमिक्स पाउडर यहां 16 रुपए पर किलोग्राम के सबसे मिल जाएगा इसे मगवा सकते हैं यहां पर नीचे कांटेक्ट डिटेल सबका दिया हुआ है तो आप इन नमबर पर फोन करके और सप्लायर से बात करके आप जो है प्रिमिक्स पाउडर मगवा सकते हैं इसके रहा दोस्तों आपको ज़रूरत होगा वो होगा बैंबू इस्टिक्स का तो आपको यह महगा मिलेगा तो आप सीधे ड्रम जो है ले सकते हैं दोस्तों यह आपको कई रेट में मिल जाएगा 125 रुपे प्रत लीटर के हिसाब से 110 रुपे प्रत किलोग्राम के हिसाब से 125 रुपे तो आप 100 रुपे वाला ही ले सकते हैं इसके लावा आपको जो जुरत ह होगा पर्फ्यूम तो पर्फ्यूम आपको जो यहां देख सकते हैं लिखा हुआ है अगरबत्ती पर्फ्यूम और दोस्तों यह आपको पांच सो रुपे प्रति किलोग्राम के हिसाब से मिल जाएगा हाला कि मैंने डिस्कुशन बाक्स में सभी चीजों का अगरबत्ती मसीन का और अगर प्रिमिक्स पाउडर का बैम्बू इस्टिक्स डीपी आयल और पर्फ्यूम सभी चीजों का लिंक मैंने डिस्कुशन बाक्स में दे दिया है आप वहां पर जा करके और क्लिक करके डारेक् खर्चा कितना आएगा और आपका जो सुद्ध मुनाफ़ा होगा वो आपको हम अपने computer screen पर दिखाते हैं तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर आपको जो है रा material का खर्चा और इसमें होने वाला जो मुनाफ़ा है उसके बारे में आपको बता दूँ दोस्तों जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया है कि यह जो machine है वो एक घंटे में 5 से 10 kg का production करती है तो हम यहाँ पर जो है 8 kg आउसत मान के चलते हैं दोस्तों machine का जो production एक घंटे में होगा वो 8 kg का होगा जिसमें 5 kg premix powder और 3 kg water mix किया होगा क्योंकि हमने पहले ही बताया है आपको वीडियो में कि जो premix powder होगा 1 kg उसमें आपको 6500 ग्राम पानी mix करना है दोस्तों आप जो है 8 घंटे में जो full production होगा वो होगा 64 kg इसमें आपका जो 40 kg premix powder होगा और 24 kg water होगा दोस्तों कुल मिला करके इसमें 64 kg आठ घंटे में इसका production करेगी मसीन तो दोस्तों अगर 64 kg आप production करते हैं तो इसमें जो है कुल मिला करके लगभग 23 kg bamboo sticks लगेगा दोस्तों आपका कुल तयार माल हो जाएगा 64 kg आपका जो माल होगा पाने मिक्स किया हुआ जो आपका premix powder होगा 64 kg वो प्लस 23 kg आपका bamboo sticks हो जाएगा तो कुल मिला करके 87 kg हो जाएगा दोस्तों इसको आपको धूप में नहीं सुखाना है आप हलका च्छाओं हो या कमरे के अंदर आप पंखा चला करके और इससे आपको सुखा लेना है तो सुखाने के बाद में जो आपका माल बचेगा वो बचेगा 70 kg दोस्तो 70 kg जब बचेगा तो इसके बाद में आपको इसको DEP oil plus perfume एक में add करने के बाद में जो आपका अगरबत्ती है इसको उसमें dip करना होता है तो दोस्तो डिप करने के बाद में जो आपका माल हो जाएगा वो हो जाएगा 85 kg यानि 85 kg अब दोस्तो हम आपको यहाँ पर बता दें कि प्रिमिक्स पाउडर जो आपका होगा वो आपका 40 kg कि यहाँ पर हमने पहले ही बताया था कि 40 kg इसमें आपका प्रेमिक्स पाउडर हुआ और 24 kg आपका वाटर हुआ दोस्तों एक जरूरी बात में आपको यह बता दूं कि यह जो प्रोडक्शन मैं आपको बता रहा हूं यह केवल मैं एक दिन का बता रहा हूं केवल एक दिन का प्रोडक्शन है तो प्रेमिक्स पाउडर 40 kg यह आपको 20 रुपए के हिसाब से मिलेगा तो इसका टोटल कास्ट हो जाएगा दो हजार 24 रूपए बैंबू स्ठिक्स का टोटल कास्ट हो जाएगा 800 रुपए क्योंकि 30 kg बैंबू स्ठिक्स होगा और यह मिलेगा आपको 88 पर्खिरी किस सत्रोंट आपको बड़ा ग्रंव लेना है तो यह आपको आपका चौता हुटासो प्रोब並 हो जाएगा प्लस इसके साथ साथ को परफ्यूम करना है तो पर्फ्यूम आपका लेगा एक लिटर और एक लिटर परफ्यूम आपका हो जैगा 500 रुपे अगा दोस्तों इसके साथ-साथ आपका जो electricity bill है वो आपका एक दिन का खर्चा आएगा 100 रुपे 100 रुपे से कम ही आएगा लेकिन हम 100 रुपे मान लेते हैं इसके साथ-साथ आप जो है दो helper एक दिन का उसका जो पैसा मान लेते हैं हम 800 रुपई तो सो रुपई यह हो गया यानि टोटल खर्चा जो हमारा हुआ वह हुआ को मिला गर करके 5624 रुपई इसको हम पूल मिला करके जोड लेते हैं तो जोडने पर हमारा 5624 रुपई आ गया दोस्तों इतना खर्चा तो हमारा इधर हुआ अब हमें यहां पर देख लेना है 25 ग्राम की अगर हम पैकिंग करते हैं तो एक किलो ग्राम में हमारा 40 बैकेट बनेगा और 85 kg में हमारा कुल मिलाकर के जो packet बनेगा वो होगा 3400 packet यानि 3400 packet बनेगा दोस्तो एक packet का खर्चा जो आएगा जो packing का खर्चा है और इसका जो printing का खर्चा है वो अगर हम मान लेते हैं 2 रुपे तो 3400 को अगर हम 2 से multiply कर देते हैं तो हमारा कुल मिलाकर के 6800 रुपे हो जाता है अब हमारा 6800 रुपे इधर प्लस यहां पर जो हमने जोड़ा था 5624 रुपे तो इसको हम दोनों को add कर देते हैं 8600 PLUS 5664 रुपे तो कुल मिलाकर के हमारा जो खर्चा हुआ वो हुआ वो 12424 रुपे दोस्तो एक दिन में हमारा कुल मिला करके 12,424 रुपे खर्च होगा मसीन के अलवा दोस्तो अब होलसेल में अगर आप एक डिबबा 7 रुपे में सेल करते हो क्योंकि आप रिटेल में बेज नहीं पाओगे आपको होलसेल में बिजनिस को करना है तो होलसेल में आप एक डिबबा 7 रुपे में सेल करते हो क्योंकि जो दुकानदार होगा वो इसे 10 रुपे में सेल करेगा तो आप होलसेल में से 7 रुपे में सेल करो और उसके बाद में आपको 3400 जो डिबबा आपका होगा वो 7 रुपे के हिसाब से हम multiply कर देते हैं तो कुल मिलागर के जो आपका मुनाफ़ा होगा वो होगा 23,800 रुपे दोस्तों अब 23,800 रुपे में से हम 12,424 रुपे जो हमारा खर्चा हुआ था उसको हम निकाल देते हैं तो जो हमें सुथ मुनाफ़ा एक दिन का हुआ वो हुआ 11,376 रुपे यानि आप एक दिन में बहुत ही आसानी से 11,376 रुपे बड़ी है आसानी से आप कमा सकते हैं इस machine के जरिए तो दोस्तो बहुत ही कमाल की machine है बहुत ही बढ़िया machine है और आप इस business को अगर करना चाहते हैं तो आप बेहिचक कर सकते हैं तो दोस्तो लास्ट में मैं आपसे यह कहना चाहूंगा कि आप जो अगर इस business को करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं आपको इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा कुछ करने के आउसकता नहीं है किवल एक मसीन ले करके और रा माटरियल को परचेश करके उसके बाद में आपको बिजनेस अपना सुरू कर देना है दोस्तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी प्राप्त होई हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि आपको कुछ इस वीडियो से help हुआ होगा, मदद मिली होगी इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं एक और business idea के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन सुभू